Welcome to Bollywoodwallah. I am Sonup. दोस्तों, Dhaakad बिल्कुल नहीं चला Boxoffice पर, बिल्कुल रिस्पांस मिला ही नहीं ज़्यादा कुछ ऑडियंस की तरफ से। बहुत कम लोग गए Dhaakad देखने के लिए। मैं भी जब गया था बहुत कम लोग थे थिएटर में। दोस्तों, सवाल ये है, क्या Dhaakad के फ्लॉप होने से, क्या Dhaakad के ना चलने से Boxoffice पर is Kangana still, is Kangana still the queen of Bollywood? Does she still remain the queen of Bollywood? क्या हम कंगना को Dhaakad के उतना अच्छा रिस्पॉन्स न मिलने के बाद, Dhaakad के फ्लॉप होने के बाद, क्या हम कंगना को क्वीन ऑफ बॉलीवुड कह सकते हैं अभी? मेरे हिसाब से अभी क्वीन ऑफ बॉलीवुड का जो टाइटल है ना, that should belong to one actress, that is Alia Bhatt. She has consistently delivered at the box office, be it with Raazi, be it with Gangubai, be it with any of her other films यार। ओपनिंग तो लिया ही लिया है, उनका फीमेल सेंट्रिक फिल्म्स भी अच्छा ओपनिंग लिया है, अच्छा ओपनिंग लिया है, सस्टेन भी किया है। Like her latest release, her last release Gangubai, जिस तरह से जो कलेक्शन किया Boxoffice पर, सिर्फ आलिया भट्ट एक चेहरा थे उसमें, नोन फेस, मतलब big face, A list face, तो उनके बल पर फिल्म जिस तरह से चला, तो I think now the title queen of Bollywood should belong to Alia Bhatt. Kangana obviously can make a comeback, but for that she will have to start delivering box office hits. बहुत बहुत मैंडेटरी है, क्योंकि जो Boxoffice पे हिट देता है वो क्वीन बनता है, किंग बनता है, इसमें कोई शक नहीं है, कोई दो राय नहीं है, नो क्वेश्चन आस्क्ड। तो according to me Alia is the new queen of Bollywood, it's not no longer Kangana. दोस्तों, आपका टेक लिखकर बताना, क्या लगता है आपको, क्या कंगना क्वीन ऑफ बॉलीवुड है अभी भी Dhaakad के बाद भी, या फिर आपके हिसाब से आलिया है, या फिर कोई और है? जो भी आपका टेक है इस पर लिख कर बताना। चलिए, फॉर the moment Tata.